ਹੌਲੇ-ਹੌਲੇ ਮਾਪਿਆਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਮੱਧਮ ਪੈਂਦੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਮਾਪਿਆਂ ਦਾ ਕਿਹਾ ਬੋਲਿਆ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਕਾਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ।
राइट, आप सबने शब्द सुना होगा, रमैया के गुण चेत प्राणी, कवन मूलते कवन दृष्टानी, जिंतु साज सवार सिंगारिया, गर्भ अगन में जीरा उबारिया, बार व्यवस्था तुझे प्यारे दूध, भर जोबन भोजन सुख सूद, बिरध भया ऊपर साख सैन, मुख प्याओ बैठ को then, ये निर्गुण गुण कछु न बुझे, बख्श लियो तो नानक सीजै। हमने ये सुखमनी साहब में से ये शब्द सुना हुआ है। इसके आमतौर पर मीनिंग समझे जाते हैं कि देख भगवान का ये गुण देख, तू कैसे कवन मूलते कवन दृष्टानी, कैसे बूंद से तू बना, जिन तू साज सवार शिंगारा, तेरे को साज सवारा गया, घर बगन में जीना उबारा, ते, उबारिया, तेरे को माँ के अब घर बगन में रखा गया, इस तरीके से। लेकिन जब तू बड़ा हुआ, बिरध पे आओ ऊपर साख सहन, तू बुढ़ा हुआ, तेरे ऊपर सारे रिश्तेदार। आज हमने इसको उल्टा दिया, बिरध पे आओ ऊपर साख सहन, मुख प्याओ बैठ को then. अगर तेरे को बुढ़ापे में कोई तकलीफ होती है तो बच्चे तेरे मुंह में पानी डालते हैं, तेरे को बुढ़ापे में तकलीफ होती है, बच्चे तेरे मुंह में दूध डालते हैं। ये फिजिकल लेवल की बात है। हमने इसी के आत्मिक लेवल का, हमने लखनऊ में हमने इस टॉपिक को समझा था कि ये अंदर की बात चल रही है और कैसे चल रही है, अगर wisdom लेते हैं तो। लेकिन हम आज शारीरिक तल पर जो शब्द को समझते थे उसको तो हमने उल्टा ही दिया। बार व्यवस्था तुझे प्यारे दूध, बच्चा था तो तेरे को दूध पिलाया, बिरध पे आओ ऊपर साक्षैन, बुढ़ा हुआ तो तेरे रिश्तेदार, आज हैं रिश्तेदार ऊपर। आज तो मेरे को सुनने में मिल रहा है बाप दिल्ली में है या माँ बाप दिल्ली में है, बेटा बेंगलोर रहता है, शादी हो गई, बीवी को ले गया, ये तो यहाँ अकेले रहते हैं। तो आज हमने इस, इस टॉपिक को भी उल्टा लिया। अगर हम शारीरिक तल पर भी उसके अर्थ को देखें, बिरध प्याऊ पर साक्षैन, मुख प्याऊ बैठ को then, ये निर्गुण गुण कछु ना बुझे। अब तो सारे लोग बोलेंगे जब होता ही नहीं ऐसे तो मैंने कौन से भगवान को याद रखना है। ਤਕਲੀਫ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਮਾਪਿਆਂ ਨੂੰ ਗੱਲ-ਗੱਲ ਤੇ ਗੁੱਸਾ ਕਰਦਾ, ਮਨ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰਦਾ, ਆਸਤਾ ਆਸਤਾ ਮਾਪਿਓ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਮੱਧਮ ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਮੰਮੀ ਪਾਪਾ ਡਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ करते हैं।
जिनके बारे में हमने पिछली 10-12 स्लाइड्स पढ़ी हैं, जो मेहनत कर रहे थे, जो दिन रात अपनी नींद गवा रहे थे, जो पेशाब वाली गिल्ली जगह पे आप सो के बच्चे को सूखी जगह पे सुला रहे थे, जो बच्चे को पढ़ाई करने के लिए अपनी किर्स करके अपने सारे सुख आराम को, तन मन धन को वार के बच्चे को बड़ा कर रहे थे, अब बच्चे से डरते हैं। अब आवाज़ मद्धम पड़ गई है। ਓਏ ਆਪਣੀ ਇੱਜ਼ਤ ਨਾ ਆਪਣੇ ਹੱਥ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਬੂਟ ਦਾ ਨਾਪ ਪਿਓ ਦੇ ਬੂਟ ਜਿੰਨਾ ਹੋ ਜਾਏ ਤੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਇੱਜ਼ਤ ਬਚਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਬਹਿਸ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ। He can insult you and they do. ਜੀ ਆਵਾਜ਼ ਮੱਧਮ ਪੈਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਔਰ ਮਾਪਿਆਂ ਦਾ ਕਿਹਾ ਬੋਲਿਆ ਨਕਾਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। नहीं सुनते तुम्हारी बात, तुम तो हर टाइम बोलते ही रहते हो। जी।
ਮਾਪੇ ਬਿਨਾਂ ਤਨਖਾਹ ਦੇ ਦੋਹਤੇ-ਪੋਤਿਆਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣ ਵਾਲੇ ਬਣ ਕੇ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ ਹਨ।
आप में से पता नहीं कितने ऐसे हैं जो मम्मी पापा चाहते हो कि मैं अपने ग्रैंड चिल्ड्रन की सेवा करूंगा तो मेरे को बेबी सीटर की तरह तनख्वाह मिलनी चाहिए। ऊंचा बोलो, कोई है? कोई है? दुनिया में कोई भी ऐसे मम्मी पापा नहीं है, कोई भी ऐसे दादा दादी नाना नानी नहीं है जो अपने ग्रैंड चिल्ड्रन को सेवा करते हुए बेबी सिटिंग की तनख्वाह मांगते हों। लेकिन बेबी सिटर से भी बदतर हालात हो गए आज के ग्रैंड पेरेंट्स के। वो सिर्फ बच्चे का ध्यान रखने वाले बन जाते हैं। मैंने सुना एक घर में दो बेटे, बड़े बेटे को शादी के बाद उसके बच्चों को मम्मी पापा ने पाला, छोटा बेटा इंदौर, जबलपुर, बेंगलोर, कहीं भी बॉम्बे चला गया। अब छोटे बेटे की शादी हुई, अब बोलता है तुमने बड़े के बच्चों को पाला था, अब मेरे बच्चे पालने आओ। वाह जी वाह, बेबी सिटर है, तेरे नौकर हैं। हमने ऐसा समाज बनाया। ਸਾਡਾ ਕਾਕਾ ਪੜ੍ਹ ਗਿਆ, ਸਾਡਾ ਕਾਕਾ ਕੈਨੇਡਾ ਗਿਆ, गया तो है। हमने उसको पढ़ाया, हमने समाज में इस बात की वैल्यू बनाई। मेरे को सही मैंने मालूम नहीं, मैं आज तक रशिया नहीं गया, पर मैंने सुना है रशिया में ना कोई लोग ना ज्वेलरी की बातें नहीं करते हैं, इसने सॉलिटर पहना हुआ है, इसने डायमंड पहना हुआ है, इनने, इनने डा-, सोना पहना हुआ है, वो बातें नहीं करते हैं, उसकी वैल्यू नहीं है।
हमने अपने समाज में जितनी इस चीज़ की वैल्यू की ना, मेरा काका ये पढ़ गया है, मेरे काके के पास ये डिग्री है, मेरा बच्चा कनाडा गया, मेरा बच्चा अमेरिका गया, मेरा बच्चा बेंगलोर में इतने लाख कमाता है, इस चीज़ की हमने अपने समाज में वैल्यू बना दी, इतनी इंपॉर्टेंस बना दी। वो तो गया, लेकिन तुमने जो समाज बनाया, इस समाज की इन चीज़ों के पैरामीटर्स को पूरा करने के लिए तुमने बेटे को भेज दिया, and you will be the victim. ये नहीं समझ आया। सो ਮਾਪੇ ਬਿਨਾ ਤਨਖਾਹ ਦੇ ਦੋਹਤੇ ਪੋਤਿਆਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣ ਵਾਲੇ बेबी सीटर बन जाते हैं। हाँ जी, नेक्स्ट।
ਜੋ ਮਾਤਾ-ਪਿਤਾ ਨਿਰਸਵਾਰਥ ਹੋ ਕੇ ਬੱਚੇ ਦਾ ਭਲਾ ਕਰਨ ਲਈ ਉਸ ਨੂੰ ਤਰਾਸ਼ਦੇ ਸਨ, ਉਹ ਹੌਲੀ-ਹੌਲੀ ਗੱਲ-ਗੱਲ 'ਤੇ ਕਸੂਰਵਾਰ ਠਹਿਰਾਏ ਜਾਂਦੇ ਹਨ।
माय गॉड, मम्मी पापा को बोला जाता है ये गलती भी तुम्हारी, ये गलती भी तुम्हारी, ये गलती भी तुम्हारी। बात बात पे जो मम्मी पापा प्यार कर रहे थे, कोई बात नहीं, नंबर कम आए थे बेटा, कोई बात नहीं, अच्छा मैं तुम्हारे साथ जागती हूँ, मैं जागता हूँ, मैं तुम्हें चाय बना दूँगा, अच्छा मैं तुम्हारे नोट्स ले आऊँ, अच्छा मैं तुम्हारे लिए हेल्प कर, अच्छा मैं तुमको ड्रॉप कर दूँगा, अच्छा मैं पिकअप कर लूँगा, बेटा तुम्हारे पास ये नहीं है, मेरा कंप्यूटर यूज कर लो। ये जो मम्मी पापा बात बात पे सेक्रीफाइस कर रहे थे, आज इनको बात बात पे कसूरवार ठहराया जा रहा है। ग्रैंड चिल्ड्रन में से कोई जिद करता है, ये तो दादी का बिगाड़ा हुआ है, ये तो दादे का लाडला है, ऐसे बोलते हैं कि नहीं? से यस और नो। देखो मेरा टॉपिक ना कोई जनरल नॉलेज नहीं है, और मेरा टॉपिक कोई धर्म ग्रंथ में से इकट्ठा किया हुआ ज्ञान भी नहीं है। मेरी सारी मेहनत है कि मैं आपके मन को इस टॉपिक के बारे में छू सकूँ, अपने समाज को, क्योंकि living treasure का काम है, हम नया समाज की सिर्जना कर रहे हैं। है जग्गी जी, हम नए समाज की सिर्जना कर रहे हैं। सलूजा जी, तो नए समाज की सिर्जना में ये एक, एक माइलस्टोन है। काश हम आप आज के टॉपिक में आपके हृदय को छू सकें और आपका पैराडिम शिफ्ट हो जाए, हमारे समाज का पैराडिम शिफ्ट हो जाए, ताकि ये हजारों सालों से जो प्रॉब्लम आ रही है, जिसके आज हम विक्टिम हैं, समाज के इस कोढ़ को, समाज के इस कैंसर को जो हमारे परिवार में हो गया है, जिसमें मम्मी पापा को ही गलत ठहराया जाता है, कसूरवार ठहराया जाता है, उसके बारे में हम बारीकी से विचार रहे हैं, इमोशनली विचार रहे हैं, इमोशनल कोशेंट को यूज कर रहे हैं। और अगर ये नौजवानों को समझ में आ गया तो वो अपना बुढ़ापा सिक्योर कर लेंगे।
और अगर बुजुर्गों को समझ में आ गया तो वो इसको पिछले जन्मों के कर्मों के पाप की सजा नहीं बोलेंगे। और अगर बुजुर्गों को समझ में आ गया तो वो इसको मत्थे लिखे पाग वाले सब्जेक्ट के डब्बे में नहीं डालेंगे। उनको समझ में आ जाएगा वेर आई वाज मिस्टेकन, हमसे गलती कहाँ हुई है। और अग्गों दे जे चेतिए कायत मिले सजाए, तो आगे हम अब संभल के कैसे टुरे। जैसे हमने एक सेमिनार में डिस्कस किया था, क्रोध के सेमिनार में, अगर पापा गुस्सा कर कर के काम कराता है, मम्मी से पापा की रिलेशनशिप खराब हो चुकी है। पापा गुस्सा कर कर के गाली दे दे के फैक्ट्री में, ऑफिस में काम कराता है, तो पापा को ब्रेन स्ट्रोक होने से, हार्ट अटैक होने से पैरालाइज हो गया है। तो बेटा आज जाग जाएगा ना कि मेरे को ऐसे नहीं करना, मैंने ऐसे बात बात पर गुस्सा नहीं करना, मैंने अपने बैलेंस लूज नहीं करना, क्योंकि मैं लंबा जीना चाहता हूं, मैं सुखी जीना चाहता हूं। हम पुराने वाले मम्मी पापा को बैकवर्ड समझ रहे हैं, उनके पास wisdom ज़्यादा थी, इसलिए आज वो नब्बे और सौ साल तक जीते हैं। और हमारे पास wisdom नहीं है, हमारे पास पैसे हैं, मीडिया है, सेल फोन है और कारें हैं, पर हमारे चालीस साल की उम्र में हार्ट अटैक हो रहा है, ब्रेन स्ट्रोक हो रहा है।